नमस्कार, Kahani Sangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, क्या आप जानते हैं कि Ganesh bhagwan पर दूर्वा क्यों चढ़ाई जाती है? हम आपको बताएं, इससे पहले अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी कार्य का शुभारंभ करने से पूर्व हम सर्वप्रथम Ganesh bhagwan का स्मरण करते हैं। विघ्नहर्ता अगर प्रसन्न हो जाएं तो हमारा कोई भी कार्य बिना बाधा के संपन्न हो जाता है और रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति स्वतः ही प्राप्त हो जाएगी। Ganesh bhagwan को हम क्या चढ़ाएं, इससे वे शीघ्र ही हम पर कृपा दृष्टि डालें। दर्शकों, दूर्वा भगवान Ganesh को क्यों प्रिय है, आइए जानें। विघ्नहर्ता शुभकर्ता की महिमा सबसे बड़ी मानी जाती है। बुद्ध के देवता Ganesh jii जिस व्यक्ति पर कृपा हो जाती है वह सभी सुखों का स्वामी हो जाता है। दूर्वा की 21 गांठें भगवान पर चढ़ाने से यह शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। 21 दूबों को एक साथ इकट्ठी करके एक गांठ बनाई जाती है। कुल 21 गांठें Ganesh bhagwan के मस्तिष्क पर चढ़ाई जाती है। यदि आप 21 दिन लगातार ऐसा करते हैं तो Ganesh bhagwan आपको मनचाहा वर देते हैं। गणपति को जो धूप अर्पित करें वह कोमल होनी चाहिए। दूर्वा की पत्तियां विषम संख्या में हों, जैसे दूर्वा के एक पेड़ में 3, 5, 7, 11, 21 पत्तियां होनी चाहिए। 11 या 21 हों तो ये सबसे सर्वोत्तम मानी जाती है, लेकिन ये बड़ी ही मुश्किल से मिलती है। हम आपको इसकी पौराणिक कथा सुनाएंगे। कथा के अनुसार प्राचीन काल में अनलासुर नाम का एक शक्तिशाली दैत्य पैदा हुआ, जिसके कोप से सभी धरती और स्वर्ग दोनों में त्राय त्राय मच गई। अनलासुर ऐसा दैत्य था, किसी भी देवता या मनुष्य, पृथ्वीवासी, वह सबको साबुत निगल जाता था। उसके आतंक से सभी परेशान थे। सभी देवता पृथ्वीवासी मिलकर भगवान शिव के पास गए और प्रार्थना करने लगे, प्रभु आप हमारी इस दैत्य से रक्षा करें, आप इसका वध करके हम सबको भय मुक्त करें। उनकी प्रार्थना को सुनकर भगवान शंकर बोले, अनलासुर दैत्य का नाश Ganesh jii ही कर सकते हैं। भगवान शिव की यह बात सुनकर समस्त देवतागण ऋषि मुनि Ganesh bhagwan से प्रार्थना करते हैं, प्रभु आप हमें इस निर्दयी राक्षस से बचा लीजिए। देवताओं की ऐसी स्थिति को देखकर Ganesh bhagwan को उनके ऊपर दया आ गई और उनकी मदद करने को तैयार हो गए। अनलासुर दैत्य और Ganesh bhagwan में भयानक युद्ध हुआ। वह जब कैसे Ganesh bhagwan के काबू में नहीं आता तो Ganesh भगवान उस दैत्य को निगल जाते हैं। इस प्रकार अनलासुर का अंत होता है। Ganesh भगवान जब उसे निगल जाते हैं तो उसके पेट में बहुत तेज जलन मचने लगती है। तमाम उपचार औषधियां ढूंढने में सभी देवता ऋषि मुनि लग जाते हैं। कोई उनके लिए जड़ी बूटी तैयार करता है, कोई ठंडा दूध पिलाता है, मगर उनकी जलन शांति नहीं होती है। अब कश्यप ऋषि ने उन्हें कोमल कोमल दूब की 21 गांठें बनाकर Ganesh भगवान को खाने को देते हैं। यह दूर्वा Ganesh ग्रहण कर लेते हैं। जैसे ही वह दूर्वा की 21 गांठें खाते हैं, उनकी जलन शांति होती है। अब तो Ganesh भगवान प्रसन्न हो जाते हैं और कहते हैं, जो भी भक्त मुझ पर दूर्वा की 21 गांठें चढ़ाएगा उसकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूर्ण हो जाएंगी। दर्शकों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।